बताएं जैन साहब आज का जेम stock.
बिल्कुल, आज का जेम stock है Kabra Extrusion Technik Limited और ये stock मैं तीसरी बार जेम्स में कवर कर रहा हूं। हर बार टारगेट्स अचीव हुए हैं और इस बार भी रिजल्ट्स अच्छे हैं और इस सेक्टर में काफी धूम मची हुई है। इस कंपनी ने गजब का परफॉर्मेंस दिया। इनफैक्ट ये मल्टी बैगर तो हुआ ही है और ऊपर के लेवल से अब करेक्टेड है ये stock. साढ़े छह सौ के लेवल से जब पाँच सौ के लेवल्स पे चार सौ नब्बे के लेवल्स पे मिलता है तो काफी कन्विक्शन आता है। और मेरे हिसाब से stock को वापस इन लेवल्स पे जो भी लेते हैं तो पाँच सौ नब्बे का टारगेट लगाए, पाँच सौ सत्तर पाँच सौ नब्बे का। अब मैं फंडामेंटल्स पे आता हूं और बैकग्राउंड पे आता हूं। देखिए ये कंपनी उन्नीस सौ बिरासी से कार्यरत है और कोलसाइट ग्रुप, कोलसाइट ग्रुप देखिए काफी अलग अलग लिस्टेड कंपनीज इनकी और है, जैसे प्लास्टिक ब्लेंड्स जो भी मैंने उसमें कवर किया हुआ है जेम्स में, फिर Maharashtra pipe and industries limited, Kabra extrusion और कोलसाइट कॉर्पोरेशन एल एल पी। तो ये इनकी चार कंपनीज है और उन्नीस सौ बासठ से ग्रुप कार्यरत है और उन्नीस सौ बिरासी से ये कंपनी कार्यरत है और कंपनी ने काफी सारा एक्सपेंशन किया। और सबसे बढ़िया बात है कंपनी का मार्केट शेयर बहुत स्ट्रांग है। कंपनी देखिए लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है प्लास्टिक एक्सट्रूजन मशीन्स की, मतलब प्लास्टिक प्रोडक्ट्स बनाने के लिए जो एक्सट्रूजन लाइंस चाहिए और जो मशीन्स चाहिए तो ये बनाती है बहुत सारे बड़ी प्रोडक्ट लाइन और उसमें करीब चालीस परसेंट मार्केट शेयर है इंडिया में इस कंपनी का। और सबसे बढ़िया बात है ये कंपनी ने बहुत सारे इंटरनेशनल कोलैबोरेशंस किए हुए हैं और उसकी वजह से कई सारे एक्सपेंशंस भी इन्होंने किए हैं और साढ़े चौदह हजार मतलब चौदह हजार चार सौ तिरानवे इंस्टॉलेशंस इन्होंने वर्ल्ड वाइड किए हुए हैं। दो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज हैं इनकी प्लास्टिक एक्सट्रूजन्स के लिए दमन में और चालीस परसेंट मार्केट शेयर इस पर्टिकुलर सेगमेंट में होने के बाद कंपनी का बैटरी पैक सेगमेंट में भी, जहां पे ये लोग ने अच्छा एक्सपेंशन किया है, लिथियम आयन बैटरीज भी बनाने लगे हैं जो कि एक समझ लीजिए कि ग्रीन थीम है और बड़ा एक्सपेंशन प्लान और बड़े एक लाख बैटरीज से लेकर सात लाख बैटरी पैक्स तक ये लोग by the end of this financial year वहां तक पहुंचेंगे। तो मुझे लगता है कि और अच्छी ग्रोथ आ सकती है कंपनी में। और ये सब ये सब करने के लिए बहुत ज्यादा कंपनी के डेट्स भी नहीं है, तो debt equity ratio is also below zero point two zero. तो बैटरी पैक सेगमेंट में दस परसेंट मार्केट शेयर है, करीब बिरानवे कंट्रीज में कंपनी का प्रेजेंस है, एक्सपोर्ट्स करीब तीस परसेंट के लगभग होता है। और जो मैंने कोलैबोरेशंस बोले तो जैसे बैट्रिक्स बोल के एक कोलैबोरेशन इन्होंने किया, बैट्रिक्स बोल के कंपनी से, यूरोपियन प्लेयर है, जिसमें ये लोग ने लिथियम आयन बैटरी पैक्स बना रहे हैं और लीड प्राइजेस, लेड प्राइजेस और जब बेस मेटल्स नीचे आते हैं तो बैटरी मैन्युफैक्चरर्स को फायदा होता है और वैसा ही इसको भी होगा आने वाले दिनों में। और मैं क्रेडिट रेटिंग देख रहा था तो अपग्रेड मिला कंपनी को क्रेडिट रेटिंग में, क्रिसिल इनकी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है और उन्होंने ए प्लस का स्टेबल मतलब से लेकर अपग्रेड किया इन्होंने, तो that is also very big positive. तो ये सारे एक्सपेंशंस और ये सारी ग्रोथ देखते हैं। और अब मैं ग्रोथ पे आता हूं तो आप देखिए पंद्रह सोलह का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है, तिहत्तर परसेंट की प्रॉफिट की कैगर रही है पिछले तीन साल की, पैंतालीस परसेंट की सेल्स की कैगर रही है पिछले तीन साल की, और डेट्स भी नेग्लिजिबल, जैसा मैंने बताया सिर्फ चौहत्तर crore, zero point one nine percent debt equity ratio. पिछली बार मार्च में इन्होंने ग्यारह करोड़ का पैट किया था, इस बार मार्च का रिजल्ट भी अच्छा है जो कि बारह परसेंट बारह करोड़ का है। और सबसे बढ़िया बात है मार्जिन्स भी हल्का बढ़ के आए हैं, बारह जो जनरली सबसे ज्यादा प्रेशर मार्जिन्स का दिख रहा था क्योंकि रॉ मटेरियल की प्राइसेस में सब में काफी इजाफा हुआ है, बट अब क्रूड नीचे आता है तो भी इनको फायदा होता है, ये सब चीजों का बेनिफिट मिलेगा। तो मुझे लगता है कि अड़तीस करोड़ का पैट जो है टी टी एम बेसिस पे अच्छा खासा इनका highest ever T T M basis पे पैट है। प्रोमोटर्स की स्ट्रॉन्ग साठ परसेंट के लगभग शेयर होल्डिंग है और एफ I eyes में एक यूनिवर्सिटी ऑफ नॉटरडम उन्होंने करीब एक पॉइंट एक नौ परसेंट अपनी शेयर होल्डिंग मार्च में ऐड की है, मार्च क्वार्टर में, तो ढाई परसेंट के लगभग एफ I eyes भी होल्ड करते हैं। प्लास्टिक ब्लेंड जो मैंने बताया उनकी भी इनमें शेयर होल्डिंग है ढाई परसेंट के लगभग। सो ओवरऑल मुझे लगता है कि stock पे ध्यान देना चाहिए और लिया जा सकता है इन लेवल्स पे पांच सौ नब्बे के टारगेट के लिए।
ओके, तो ये है आपके लिए काबरा एक्सट्रूजन्स, यहाँ पर खरीदारी की राय पाँच सौ सत्तर और पाँच सौ नब्बे दो टारगेट के लिए जैन साहब की तरफ से खरीदारी करने की राय। जैन साहब धन्यवाद इस जेम stock के लिए। आइए वक्त।